आज देश के पहले गृह मंत्री और लौह पुरुष सरदार पटेल की जयंती है। पटेल की 144वीं जयंती पर पूरा देश उन्हें याद कर रहा है। Zoom News बता रहा है आपको उनसे जुड़ा हुआ एक खास किस्सा। जी हां, वल्लभ भाई और उनके बड़े भाई विट्ठल भाई के बीच के आपसी संबंधों को लेकर किस तरह से सुभाष चंद्र बोस की दोनों भाइयों के बीच में एंट्री होती है और मामला कोर्ट तक पहुंच जाता है, जानने के लिए देखिए पूरा वीडियो। जी हां, विट्ठल भाई पटेल सरदार से बड़े थे, लेकिन दोनों के बीच सब कुछ ठीक नहीं था। विट्ठल और वल्लभ दोनों ही वकील बनना चाहते थे, दोनों जूनियर एडवोकेट बन भी गए। बाद में वो विदेश जाकर बैरिस्ट्री की पढ़ाई करना चाहते थे। जी हां, उस समय बैरिस्टर बनने के लिए लंदन की पढ़ाई हुआ करती थी, जैसी कि महात्मा गांधी ने की, जैसी कि भीमराव अंबेडकर ने की। और गरीब परिवार से होने के चलते दोनों के पास धन का खासा अभाव था। पटेल ने विदेश जाने के लिए पूंजी जोड़नी शुरू की। पाई पाई जोड़ करके उन्होंने पासपोर्ट और टिकट की व्यवस्था की, लेकिन डाकिए की एक गलती ने दोनों भाइयों के बीच में इतनी बड़ी दरार पैदा कर दी कि दोनों के बीच का आपसी प्रेम कभी भी सौहार्द के रूप में नहीं बदल पाया। जी हां, डाकिए ने वल्लभ भाई पटेल का टिकट विट्ठल भाई को सौंप दिया। जैसा कि अक्सर डाकिए कर देते हैं, चिट्ठियां इधर-उधर करना। उन्होंने वल्लभ भाई का टिकट विट्ठल भाई को सौंप दिया। विट्ठल वल्लभ को बिना बताए लंदन चले गए बैरिस्ट्री पढ़ने के लिए वल्लभ भाई का टिकट लेकर। यह नाराजगी दोनों भाइयों के बीच में एक फांस की तरह हमेशा चुभती रही। वल्लभ नाराज हो गए, लेकिन दोनों भाइयों के बीच का संवाद बंद नहीं हुआ। विट्ठल भाई पटेल बैरिस्ट्री पढ़ने लगे। बाद में धन की व्यवस्था करके वल्लभ भाई भी ब्रिटेन गए और बैरिस्टर बनकर लौटे। वल्लभ भाई कांग्रेस में सक्रिय रूप से काम करने लगे, लेकिन विट्ठल भाई को गांधी जी की स्टाइल शैली पसंद नहीं आई। जी हां, उन्होंने मोतीलाल नेहरू और अन्य लोगों के साथ मिलकर स्वराज पार्टी बनाई और वो उसमें काम करने लगे। दोनों ही नेता बॉम्बे प्रेसिडेंसी से आते थे। विट्ठल भाई अच्छे राजनीतिज्ञ थे और वो तत्कालीन ब्रिटिश व्यवस्था में संविधान बनाने वाली कमेटी में निर्वाचित भी हुए थे। आजादी को लेकर चल रही लड़ाई में विट्ठल भाई भी जेल गए और वहां वो बीमार पड़ गए। विट्ठल भाई के बीमार होने के बाद अंग्रेज सरकार ने उन्हें रिहा किया। इलाज कराने के लिए विट्ठल भाई विदेश गए, लेकिन वहां वो लगातार बीमार पड़ते गए। यहां एक मोड़ आता है और वो मोड़ है विट्ठल भाई के पसंदीदा युवा नेता और गांधी जी के तौर तरीकों की खिलाफत करने वाले, या यूं कहें कि उन्हें पसंद नहीं करने वाले नेता नेताजी सुभाष चंद्र बोस का आस्ट्रिया में मिलन। सुभाष और विट्ठल भाई के बीच में आपसी मेल बहुत अच्छा था। विट्ठल भाई ने सुभाष को अपनी तीन चौथाई संपत्ति वसीयत में दे दी। विट्ठल भाई पटेल की जीवनी लिखने वाले लेखक गोवर्धन पटेल ने विट्ठल भाई एंड लाइफ में इसका उल्लेख किया है। तीन लोगों को यह जिम्मेदारी दी कि इस वसीयत को उनकी इच्छा के अनुसार लागू करवाएं, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। इसके बाद विट्ठल भाई का निधन हो गया, लेकिन वल्लभ भाई पटेल उनके अंतिम संस्कार में नहीं पहुंच पाए। इसकी वजह थी कि वल्लभ भाई स्वयं उस समय आजादी आंदोलन के चलते जेल में बंद थे। जेल में ही उनके पास जब विट्ठल भाई की वसीयत पहुंची तो वल्लभ भाई ने इस वसीयत को मानने से इनकार करते हुए इस वसीयत की सत्यता और हस्ताक्षरों पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा, जिन तीन लोगों के बीच में यह वसीयतनामा तैयार हुआ वो सभी बंगाल के ही रहने वाले थे। इसी जीवनी में गोवर्धन भाई पटेल उल्लेख करते हैं कि वसीयत का मामला कोर्ट तक पहुंचा और कोर्ट ने वल्लभ भाई को इसका हकदार मानते हुए वल्लभ भाई के पक्ष में फैसला हुआ और वल्लभ भाई को वो संपत्ति दी जानी तय हुई। लेकिन सुभाष बाबू इस मामले को लेकर हाई कोर्ट गए और हाई कोर्ट से भी फैसला यथावत रहा। वल्लभ भाई पटेल ने उन एक लाख बीस हजार रुपए जो कि विट्ठल भाई की वसीयत के रूप में उन्हें मिले, उनको विट्ठल भाई ट्रस्ट को सौंप दिया, खुद नहीं लिए। जी हां, दोनों भाइयों के बीच में एक छोटी सी बात को लेकर मनमुटाव हुआ, लेकिन देश के मुद्दे पर, एक दूसरे के प्रति सम्मान के मुद्दे पर वो हमेशा शुचिता वाले व्यक्तित्व के रूप में उभर कर निकले।